Hey guys, welcome to hashtag Singh. सबको आती नहीं इसकी जाती नहीं, मगर tiger shroff की हीरोपंती पे भारी पड़ने वाली है Nawazuddin की विलनपंती। इस ट्रेलर में जो सीन स्टीलर है वो tiger shroff नहीं Nawazuddin है, जो अपने कैरेक्टर मिस्टर लैला के थ्रू सबको इम्प्रेस करते हैं। I know उनका कैरेक्टर थोड़ा सा किक के कैरेक्टर से मिलता जुलता है, अचानक से वो हंस पड़ते हैं, मगर स्टिल जो वो पूरे के पूरे ट्रेलर के अंदर एक वही थे जिनके ऊपर मेरी नज़रें गड़ी थी। अपार्ट फ्रॉम दैट जो इसके लीड है tiger shroff, वो एज यूजुअल वो अच्छे स्टंट्स करते हैं, अच्छा एक्शन करते हैं, अच्छा डांस करते हैं, एक पूरा पैकेज है। मगर जो वो करते आ रहे हैं अभी तक उन्होंने उससे कुछ अलग किया नहीं है इस ट्रेलर के अंदर। That is the reason why Nawazuddin is the X factor of this movie. तो जो ट्रेलर है, ट्रेलर के थ्रू स्टोरी के अंदर यही पता चलता है कि भाई ऑफ कोर्स एक विलन है, विलन अपनी तबाही मचा रहा है और जहर को जहर काट सकता है। तो एक बंदा बबलू जिसको पूरी दुनिया डेड देखना चाहती है, उसको बुलाया जाता है मिस्टर लैला को टैकल करने के लिए। तो दोस्तों ये है एक वेफर थिन प्लॉट है जिसके इर्द गिर्द एकदम हाई बजट मूवी बनी है, जिसके गाने ज़बरदस्त होंगे, एक्शन सही होगा, लेकिन स्टोरी के मामले में एक्चुअली मुझे कुछ होप्स नहीं है इस मूवी के साथ में। आ, मगर कंसिडरिंग जो फर्स्ट heropanti थी उसने बहुत अच्छे फैंस इकट्ठे किए, tiger shroff के अच्छे फैंस हैं, वॉर ने 300 करोड़ जो है जनरेट किया, तो डेफिनेटली heropanti भी बॉक्स ऑफिस के ऊपर अच्छा कामयाब हो सकती है कंसिडरिंग ये ईद 2022 पे रिलीज़ हो रही है, मगर वो भिड़ रही है रनवे 34 के साथ में। तो हाइज एंड लोज दोनों चीज़ें हैं इस मूवी के पलड़े में, लेकिन सबसे ज़्यादा वीक पॉइंट इसकी जो लग रही है वो है इस मूवी की हीरोइन। पार्ट वन में कृति सेनन थी जिसने बहुत अच्छा एक्ट किया था and she is a very good actor. Tara Sutaria थोड़ी सी ढीली लग रही है, उनकी डायलॉग डिलीवरी भी इतनी खास नहीं लग रही है। ऑल दो शी लुक्स ब्यूटीफुल, मगर आई डोंट थिंक सो जो मैजिक टाइगर और कृति ने फर्स्ट पार्ट में चलाया था वो सेकेंड पार्ट में रिपीट हो पाएगा। सो, दोस्तों ये था मेरा reaction for the trailer of Heropanti 2। Trailer is interesting, entertaining, मगर वही मसाला एलिमेंट्स है उसके अंदर। Nawazuddin Siddiqui is the biggest take away इस ट्रेलर से, और आई होप सो जो इसके गाने हैं वो भी पार्ट वन जैसे हिट हों, और waiting for the first song जो कि एक हफ्ते के गैप के अंदर रिलीज़ हो जाएगा। Uh, तो देखते हैं फिर मूवी कैसे टर्न आउट होती है। ट्रेलर ने इंटरेस्ट जगाया है, लेकिन इतना भी ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं कि भाई मुझे अभी से मूवी देखने की वेट हो। I will wait and watch कि भाई किस तरीके से इसकी प्रमोशंस जाती है। तो दोस्तों आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और इस चैनल को Subscribe कीजिए। Thank you for watching guys, देखते रहिए।